नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका Defense Gallery में इस Quick Update में हम आज बात करने वाले हैं दो चीजों के बारे में पहला होगा Astra MK2 के टेस्ट को लेके ये कल वाले वीडियो से काफी अलग वीडियो होने वाली है जिसमें मैं बताओंगा कि Astra का टेस्ट बहुत जल्दी यानि कली होने वाला है दूसरा आपको इंडियन आर्मी के एक सीक्रेट प्रील के बारे में पता चलेगा जो कि इंडिया ने इसराइल से की है आते हैं सबसे पहले टॉपिक पे जो कि हमारा Astra MK2 के टेस्ट को लेके मैंने कल वाली वीडियो में आपको बताया था कि Astra Mark 2 का जो टेस्ट है वो इसी साल के जून के बाद से होने वाला है लेकिन वो जो टेस्ट था वो मैंने बताया था कि 130 MKi के थुरू होगा यानि कि किसी फाइटर जेट के थुरू Astra MK2 को टेस्ट किया जाएगा लेकिन जब भी किसी फाइटर जेट के थुरू किसी air to air मिसाइल को टेस्ट किया जाता है तो उससे पहले उसके ground trials होते हैं जिसमें कि उस मिसाइल को grounds यानि कि surface to air mode में test किया जाता है और उसी तरीके का test DRDO कल करने वाला है ऐसी उड़ती उड़ती खबर आ रही है ये खबर 100% शोर नहीं है इसलिए हो सकता है कि ये test 18-20 के बीच में हो कल भी हो सकता है लेकिन ऐसी possibility है कि अगले 3 दिनों के बीच में कभी भी हो सकता है तो जब भी होगा तो अगर test होने के बाद ये बाते मीडिया में आती है तो मैं आपको जरूर बताऊंगा लेकिन ये एक बड़ा achievement है कि Astra MK1A अभी just ही develop हुआ उसको develop करने में 20 साल का समय लगा अभी उनका induction शुरू ही हुआ है और उसके साथ-साथ आप देखते है कि इतनी जल्दी आप आपको Astra MK2 के test के बारे में पता चलता है तो ये अपने आप में काफी अच्छी खबर है और यही चीज होती है जब आप पहली बार किसी technology को develop करते हैं तो पहली बार में Astra Mark 1A develop करने में लगी 20 साल लेकि Astra Mark 2 में आपको 2 साल सिर्फ लग रहा है तो आप देखे 90% time आपका कम हो होता है यह सबसे important चीज है जैसा होगा इस test में जैसे results आएंगे हम उसके बारे में आपको जरूर अपडेट करेंगे बढ़ते अपनी अगली अपडेट पर जो की equally important है आपने सुना होगा कुछ लिनों पहले हमने भी अपने वीडियो में बताया हुआ था कि इंडियन को lease पे लिया हुआ है इसराइल से यह जो lease पे लिये गए ही रोन ड्रोन से इसराइल से यह फिलहाल के लिए तीन साल के लिए लिये गए है और अगर सब कुछ ठीक रहता है और जरूरत पड़ती है तो इंडियन आर्मी उस lease को दो साल extend कर सकती है ऐसा इस deal में already बात हो लेकिन फिलहाल के तोर पे अगर कुछ नहीं बताया गया है तो इसमें बहुत सारी चीज़ें जो की secret है हाला कि एक expected amount है कि 200 million dollar के आसपास की यह deal हुई है लेकिन हम इस चीज की पुष्टी नहीं करते हैं बशरते यह जो बात है यह लगभग सच है कि इंडियन आर्मी ने इ यह अपने आप में काफी ज़्यादा काबलियत रखता है कैसी काबलियत तो देखिए यह लगभग 45,000 feet तक की उचाई जो की commercial airline की उचाई से काफी ज़्यादा होती है तो इतनी उचाई तक जाके आपके लिए surveillance का भी काम करता है साथी साथ यह attack भी कर सकता है endurance अगर आप द तो अगर आपने 30 घंटे इसको उड़ाया 400 ने 200 किलोमेटर के भी रफतार से तो आप सोचिए कितनी जादा speed के साथ आप बहुत बड़े area को लगभग पूरे LAC को आप एक बार के उड़ान में cover कर सकते हैं तो यानि कि यह जो 4 drone होंगे वही मिलके लगभग लगभग पूर पूरा का पूरा हमारा जो LAC और LOC है उसके आसपास को बिलकुल ठीक से cover कर सकते हैं फिलहाल के लिए हाला कि भविश्यों में और जरूरत पढ़ेंगे पर फिलहाल के लिए काम चलाने के लिए यह काफी है साथी साथ क्यूंकि यह एक attack drone है तो इसमें 2700 kg तक का payload भी यह drone ल इंडियन आर्मी ने क्या इस drone के साथ weapons को भी लिया है यह point अभी clear नहीं हो पाया है और इस पे कुछ confirmation नहीं है तो हम भी कुछ इसमें नहीं बता सकते हाला कि अगर weapon होता है तो यह एक additional add-on होता है और नहीं भी है तो भी इंडियन आर्मी की जो surveillance की capability है वो कहीं न कहीं इससे बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी बाकी मैं देखता हूँ कि इंडियन नेवी ने जो drone अमेरिका से लिया है और इंडियन आर्मी ने जो drone इसराइल से लिया है इसके बीच में comparison करके भी हम देखेंगे कि कौन सा drone ज्यादा अच्छा हो सकता है अगर भविश में इंडिया किस ड्रोन को खरीदता है तो तो हम उस comparison में इसके बारे में ज्यादा बात करेंगे फिलहाल की update के लिए इतना ही मैं वनीश मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना मत भोलिएगा नमस्कार जय हिंत